Question number C is solve the following. So question A is write a program to implement 2D scaling. तो यहाँ पे 2D transformation करना है अपने को और यहाँ पे क्या करना है अपने को स्केल करना है, स्केलिंग करना है। यहाँ पे कोई भी डायग्राम नहीं दिया हुआ है या कुछ बोला नहीं है कि लाइन को स्केल करना है, ट्रायंगल को स्केल करना है, स्क्वायर को स्केल करना है, ऐसा कुछ पर्टिकुलर अपने को शेप नहीं दिया हुआ है। तो हम लोग यहाँ पे सिंपल लाइन को स्केल करेंगे। So let's start. First of all हम लोग क्या करेंगे, लाइब्रेरीज इंक्लूड कर देंगे। मेन मेथड लिख दिया है यहाँ पे मैंने। उसके बाद G D G M variable declare कर दिया फॉर ग्राफिक्स एंड then यहाँ पे x one y one x two y two S x S y x three y three x four y four, तो ये सारे वेरिएबल्स हम लोगों ने डिक्लेयर कर दिया। इसका डेटा टाइप दिया है हम लोगों ने float and then init graph method की यूज़ किया है। उसमें हम लोग क्या करेंगे, पाथ देंगे जहाँ पे भी अपना टर्बो सी थ्री रहेगा या टी सी रहेगा। नाउ यूजर से हम लोग एक्सेप्ट करेंगे एक्स वन वाई वन। ये एक्स वन वाई वन क्या है, स्टार्टिंग पॉइंट कोऑर्डिनेट्स है, और एक्स टू वाई टू इसमें हम लोग क्या एक्सेप्ट करेंगे यूजर से, एंडिंग पॉइंट कोऑर्डिनेट्स। तो ये चार वेरिएबल्स हो गए। फिर दो वेरिएबल हम लोग और एक्सेप्ट करेंगे यूजर से कि उसको स्केलिंग फैक्टर कितना चाहिए, तो एस एक्स और एस वाई इसमें सेव कर देंगे। तो ये हो गए हम लोगों के ये सारे वेरिएबल जो हम लोगों ने यूजर से एक्सेप्ट किए। अब जो हम लोग यूजर से एक्सेप्ट करेंगे उसका लाइन हम लोग क्रिएट करेंगे, स्क्रीन पे दिखाएंगे। उसके लिए सेट कलर फाइव ले लिए, यहाँ पे जो भी कलर आप देना चाहो। उसके बाद लाइन ये इनबिल्ट मेथड है और x one y one x two y two ये जो कोऑर्डिनेट यूजर्स एक्सेप्ट किए, तो लाइन हम लोगों की ड्रॉ होगी स्क्रीन पे। उसके बाद यहाँ पे out text x y method use किया है, उसमें हम लोगों ने दे दिया x two plus two y two plus two original line. And ये अब हम लोग क्या कर रहे हैं, स्केल कर रहे हैं। हम लोगों की जो लाइन है उसको स्केल कर रहे हैं। तो एक्स थ्री वाई थ्री इसमें हम लोग क्या कर रहे हैं, x one into S x और एस वाई, ये हम लोगों ने यूजर से एक्सेप्ट किया था। तो ये एक्स वन और वाई वन को हम लोगों ने सेव कर दिया एक्स थ्री वाई थ्री में, और एक्स फोर वाई फोर में हम लोगों ने सेव कर दिया एक्स टू वाई टू को मल्टीप्लाई किया हम लोगों ने स्केलिंग एलिमेंट से, कोऑर्डिनेट से। एंड देन सेट कलर दे दिया है, कोई भी कलर आप दे सकते हो। लाइन ड्रॉ हो गई। अब ये लाइन कौन सी बनेगी, स्केलिंग फैक्टर के साथ। उसके बाद आउट टेक्स्ट एक्स वाई, यहाँ पे x three y three line after scaling screen पे लिख के आएगा और get C H method use किया। अब मैं इसको सेव करूंगी C turbo C three bin folder में। अब मैं इसको एग्जीक्यूट करती हूँ, सीधे आउटपुट ये आगे हम लोग कोऑर्डिनेट्स दे दे रही हूँ।
Ninety, eighty, hundred, one hundred ten. Scaling factor दे दिया मैंने टू, थ्री। ये देखो ओरिजिनल लाइन बन गई हम लोगों की और लाइन आफ्टर स्केलिंग। ठीक है, तो आप कलर चेंज कर सकते हो। मैंने एक में दे दिया था, ओरिजिनल लाइन में हम लोगों ने दिया था फाइव और लाइन आफ्टर स्केलिंग कलर में दिया था हम लोगों ने सेवन, वाइट कलर। तो आप कलर में चेंजेस कर सकते हो। तो ये practical number six A. Number six B, write a program to perform two D translation. So let's start. और उसके बाद यहाँ पे वेरिएबल डिक्लेयर कर दिए graph driver and graphic mode. Variable का नाम आप कुछ भी यूज़ कर सकते हो। सेम जैसे हम लोगों ने स्केलिंग में किया था, यहाँ पे भी हम लोग लाइन को क्या करेंगे, ट्रांसलेट करेंगे। तो X one Y one X two Y two ये ले लिया है कोऑर्डिनेट्स। तो यहाँ पे हम लोगों ने सेम वही वेरिएबल्स लिए हैं जो हम लोगों ने लास्ट प्रैक्टिकल में किया था। अब यहाँ पे हम लोगों ने एक्सेप्ट भी किया है X one Y one X two Y two और उसको सेव कर दिया है X one Y one X two Y two में। And then init graph method use किया है, यहाँ पे पाथ दे दिया है जहाँ पे हम लोग का टर्बो सी या टर्बो सी थ्री या टी सी है। एंड देन हम लोग क्या करेंगे, लाइन ड्रॉ करेंगे स्क्रीन पे विदाउट ट्रांसलेशन। तो अब हम लोग एक्सेप्ट करेंगे यूजर से एक्स वाई, ये क्या रहेगा हम लोग का translation coordinates. X three Y three X four Y four ये कैलकुलेट करेंगे। ये न्यू कोऑर्डिनेट रहेगा ना, क्योंकि हम लोगों ने यूजर से एक्सेप्ट किया एक्स वाई ट्रांसलेशन कोऑर्डिनेट, तो हम लोग उसको ऐड करते जाएंगे। उसके बाद जब हम लोग कैलकुलेट कर लेंगे X three Y three X four Y four, तो क्या होगा, न्यू लाइन हम लोगों का बनेगा। उसके लिए हम लोग इनबिल्ट मेथड यूज़ करेंगे लाइन, और उसमें हम लोग क्या करेंगे X three Y three X four Y four ये यूज़ कर देंगे। तो हम लोगों का क्या होगा, न्यू लाइन ड्रॉ होगा और उसके जो, तो ये हम लोगों को मिल जाएगा ट्रांसलेशन। तो मैं इसको टर्बो सी में ओपन करती हूँ, सी तो ये टर्बो सी में ओपन कर दिया, मैं इसको एग्जीक्यूट करती हूँ। अब यहाँ पे आउटपुट क्या है अपना, enter the two lines end point. तो अपने को यहाँ पे कितना पॉइंट एंटर करना है, चार पॉइंट्स एंटर करना है for X one Y one X two Y two. तो यहाँ पे मैं दे दे रही हूँ hundred, two hundred, three hundred and four hundred. तो हम लोगों की लाइन ड्रॉ होगी बिफोर द ट्रांसलेशन। ये लाइन ड्रॉ हो गई। अब क्या पूछ रहा है, एंटर दी ट्रांसलेशन कोऑर्डिनेट्स। तो यहाँ पे मैंने दे दिया एटी एंड नाइन्टी। अभी देखो न्यू लाइन ड्रॉ होगी, ये देखो, तो ये हो गया लाइन आफ्टर ट्रांसलेशन। पहली वाली जो लाइन है वो हम लोगों को क्या है, बिफोर ट्रांसलेशन, उसके बाद की जो लाइन है वो है आफ्टर दी ट्रांसलेशन। तो ये था अपना प्रैक्टिकल नंबर, तो ये था अपना practical number six B. Thank you.